Sunny Deol और ameesha patel की फिल्म gadar 2 बॉक्स ऑफिस पर लगातार छाई हुई है। इस फिल्म ने बहुत ही कम समय में 300 करोड़ का आंकड़ा भी पार कर लिया है। लोगों में gadar 2 को लेकर बहुत ही क्रेज है। वो इस फिल्म को लेकर कई बार देख भी रहे हैं। ऑडियंस का इस फिल्म को लेकर भरपूर प्यार देखने को भी मिल रहा है। थिएटर्स के बाद लोग इस फिल्म को ott पर भी देखने के लिए बेताब हैं। जी हाँ, अगर आप भी gadar 2 की ott release का इंतजार कर रहे हैं तो हम आपको इसके लिए एक बड़ा अपडेट देने वाले हैं। हेलो, हाय, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपके साथ प्रेरणा कौशिक और आप देख रहे हैं नवभारत टाइम्स एंटरटेनमेंट। अनिल शर्मा के डायरेक्शन में बनी gadar 2 अब तक कई रिकॉर्ड्स को ब्रेक कर चुकी है। उम्मीद की जा रही है कि ott पर भी ये फिल्म रिलीज हो सकती है और इसी के साथ रिकॉर्ड भी तोड़ सकती है। ott के लिए लोगों को थोड़ा इंतजार तो करना ही पड़ेगा। नियमों की माने तो कोई भी फिल्म थिएटर्स पर रिलीज होने के 4 हफ्तों के बाद ott platform पर रिलीज की जाती है, लेकिन gadar 2 के साथ ऐसा कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा। gadar 2 के प्रोड्यूसर्स ने हमारे सहयोगी ई टाइम से खास बातचीत की और इसकी रिलीज डेट की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि gadar 2 release के कम से कम 2 महीने बाद ott platform पर रिलीज की जाएगी। ott release date अभी तक फाइनल नहीं की गई है। आपको बता दें, दिवाली के समय ये फिल्म ott platform पर दस्तक दे सकती है। जी हां, gadar 2 ZEE5 पर रिलीज हो सकती है क्योंकि वो फिल्म के को प्रोड्यूसर हैं और प्रोड्यूसर ने बताया कि जी के पास फिल्म के डिजिटल और सैटेलाइट दोनों ही राइट्स हैं। बॉक्स ऑफिस पर शानदार प्रदर्शन कर रही, जिसकी वजह से डिजिटल स्ट्रीमिंग में देरी की जा रही है। gadar 2 की बात करें तो इस फिल्म में sunny deol, ameesha patel के साथ उत्कर्ष शर्मा और मनीष वाधवा अहम भूमिका में नजर आ रही हैं। फिल्म में मनीष वाधवा ने विलन का किरदार निभाकर सबको इम्प्रेस कर दिया। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें और एंटरटेनमेंट से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब करें NBT entertainment. Till then, this is me Prerna Kaushik signing off.